बच्चों, हमारा चल रहा था अध्याय सत्रह, यानी कि श्वसन और गैसों का विनिमय। और हमने पिछले वीडियो में जो है बात की थी कि किस तरह से जो है अलग-अलग अंग होते हैं जो कि श्वसन के लिए सहायक होते हैं, जैसे कि त्वचा है, ट्रैकिया है, साथ ही हमने पढ़ा था कि फेफड़े हैं और एक चीज़ और पढ़ी थी गिल्स, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने पढ़ी थी कि इनसे जो है श्वसन की क्रिया होती है। और साथ ही मैंने आपको दिए थे दो प्रश्न, तो आइए चलिए ज़रा देखते हैं आपने उनके सही उत्तर लिखे या नहीं। प्रश्न था, केंचुए में गैसीय आदान प्रदान की सतह क्या होती है? तो केंचुआ जो है आपको बताया था कि बारिश के दिनों में निकलता है, गहरे भूरे रंग का, लाल रंग का होता है। उसकी त्वचा जो है वो नम होती है, तो उसकी नम क्यूटिकल के द्वारा ही जो है गैसों का आदान प्रदान होता है, यानी श्वसन की क्रिया होती है। फेफड़ों की सबसे छोटी क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? ये आपको ध्यान हो तो बताया गया था कि जो हमारी श्वसन नली है वो आगे जाकर दो भागों में बंटती है। दो भागों में बंटने के बाद वो ब्रांचेस में बंट जाती है और उन ब्रांचेस के बिल्कुल कॉर्नर्स पर, है ना, सिरों पर क्या होते हैं, छोटी छोटी वायु कूपिकाएं होती हैं। जी हाँ, वो वायु कूपिकाएं क्या हैं, क्रियात्मक इकाई होती हैं। तो चलिए अब हम बात करेंगे मानव के श्वसन अंगों के बारे में। तो मानव के श्वसन अंगों की बात करने के पहले मुझे आप ये बताइए कि देखिए जीव विज्ञान में क्या है, जीव विज्ञान में हम अपने बारे में पढ़ते हैं, है ना। तो अपने बारे में जब हम पढ़ते हैं तो आपको मालूम है हमारे श्वसन, हम सांस कहाँ से लेते हैं, हम सांस नाक से लेते हैं, है ना। और वो सांस आगे कहाँ जाती है इसके बारे में भी आपने छोटी कक्षाओं में पढ़ा है कि श्वास नली होती है, आगे जा कर के वो दो भागों में बटी होती है, हमारे फेफड़े होते हैं, उन फेफड़ों में वो चली जाती है। लेकिन क्रिया और क्या होती है उसके बारे में और देखते हैं कि कैसे होता है। तो मनुष्य के श्वसन तंत्र को क्या है, दो भागों में बांटा गया है। पहला है आपका श्वसन मार्ग, दूसरा है आपका फेफड़े। तो जब हम श्वसन मार्ग की बात करते हैं तो श्वसन मार्ग आप देखिए, नासिका एवं नासिका मार्ग। नासिका यानी नासा यानी हमारा नाक, ठीक है, और उसका पूरा मार्ग। फिर हमारी ग्रसनी, ठीक है, फिर कंठ हमारा गला, श्वास नली, श्वसनिया और कूपिका वाहिनी, यानी ये सारा क्या है आपका श्वसन का पूरा एक मार्ग है। तो अब इसकी बात करते हैं, सबसे पहले हम करते हैं नाक की बात। तो आप सबने अपनी नाक देखी हुई है, है ना। नाक में दो छेद होते हैं जिन्हें नासा छिद्र कहते हैं, ठीक है। नाक के बीच में क्या होता है, पट होता है, है ना, उसको क्या कहा जाता है, नासा पट कहा जाता है। तो प्रत्येक नासा गुहा के अग्रभाग में नासा कोष्ठ होते हैं। ये आपके नासा कोष्ठ हैं, ये आपका नासा छिद्र है, ये नासा मार्ग है, ये नासा गुहा है, और बीच में क्या है आपका नासा पट है। तो मेरा ख्याल है इस इसके बारे में हमें बहुत ज़्यादा जानकारी अपने आप मिल ही गई है, क्योंकि हम जानते हैं।
फिर अब ये क्या होता है, ये जो गुहा होती है, ये जो नासा गुहा है, ये क्या करती है, मुख गुहा से अलग होती है तालु द्वारा, जो हमारी तालु होती है उससे, और श्लेष्मा झिल्ली द्वारा जो है पूरी तरह से इसमें आस्तारित होती है, जो कि पक्ष्माभिकाएं उपकला और श्लेष्मा कोशिका युक्त होती हैं। इसलिए आपको मालूम है हमारी नाक के अंदर क्या होती है, श्लेष्मा की परत होती है, श्लेष्मा ग्रंथियां होती हैं ना। नासा गुहाओं में अग्रभाग में श्लेष्मा झिल्ली में तंत्रिका तंतुओं के अनेक स्वतंत्र सिरे जो हैं वो होते हैं, जो क्या बताते हैं हमें, गंध के बारे में जानकारी देते हैं। अब नासा गुहा जो है इसके कार्य क्या होते हैं, तो देखिए ये ना, ये जो है टेढ़ी मेढ़ी हड्डियां दिख रही हैं आपको, ये पूरा क्या करती हैं, एक क्षेत्रफल को बढ़ा देती हैं। ये देखिए यहाँ पर ये हड्डियां हैं, ये पूरा इसने क्षेत्रफल को बढ़ा दिया है ना अंदर की साइड। अब चक्करदार ये मार्ग है, ये देखिए चक्करदार मार्ग से गुजरते समय वायु जो है, अब सांस लेते हैं, सांस में हवा अंदर जाती है, तो वायु का ताप हमारे शरीर के ताप के बराबर हो जाता है। और इसमें से क्या होता है, श्लेष्मा निकलता रहता है लगातार, तो उससे वो सतह जो है वो कैसी रहती है, नम रहती है। और साथ ही जो वायु के साथ आए हुए वायरस हैं या और कोई धूल मिट्टी के कण हैं, उनको ये अंदर जाने से रोक लेती है। अब बात करते हैं ग्रसनी की। तो ग्रसनी जो है आपको मालूम है, जब हमने पाचन तंत्र की बात की थी तो हमने ग्रसनी के बारे में पढ़ा था कि ग्रसनी ग्रसिका के साथ जुड़ी हुई होती है। और ग्रसनी में क्या है, ग्लॉटिस, एपिग्लॉटिस। एपिग्लॉटिस क्या करता है, एक जब हम खाना खाते हैं तो उस कंडीशन में ये द्वार को बंद कर देता है, जो श्वास नली वाला है, जिससे कि खाना जो है वो श्वास नली के अंदर ना चला जाए, है ना। और ग्रसनी के अधर क्षेत्र में उपस्थित ग्लॉटिस के माध्यम से फेरिंग लैरिंग्स में कहाँ खुलती है, कंठ के अंदर, लैरिंग्स का कंठ के अंदर खुलती है। भोजन को निगलते समय ग्लॉटिस एपिग्लॉटिस द्वारा क्या किया जाता है, ढक दिया जाता है। ये एपिग्लॉटिस है, ये आपका कंठ है, ये आपकी ग्रसनी है पूरी, है ना, ये आपकी नासा गुहा है। यहाँ तक आपको बात समझ आ गई होगी। अब बात करते हैं कंठ की। कंठ में क्या होता है, आपको पता है कि <clears throat> इसे स्वर यंत्र कहते हैं। कंठ में हमारे स्वर यंत्र होते हैं, तभी हम आवाज़ निकाल सकते हैं, है ना, हमारी आवाज़ तभी आती है। और इसमें चार उपास्थियाँ होती हैं। कौन कौन सी होती है, एक तो होती है आपकी थायराइड, ठीक है, एक होती है क्रिकॉइड, और दो होती हैं एरोटिनॉइड्स, ठीक है। ये देखिए थायराइड ये है, ये पूरी की पूरी क्या है आपकी थायराइड, ये आपने पढ़ी भी होगी कि एच आकार की होती है ये, ठीक है। और क्रिकॉइड ये रही आपकी, ये जो पूरी होती है ये क्या होती है, क्रिकॉइड होती है। और यहाँ पर ये जो एरोटिनॉइड्स होती हैं, और ये एरोटिनॉइड संख्या में दो होती हैं। इसमें स्वर रज्जु भी होते हैं जो कि स्वर जिससे हम निकाल सकते हैं, है ना, ध्वनि उत्पन्न करते हैं।
कंठ की गुहा को कंठकोश कहते हैं और कंठ के छिद्र की घाटी, मतलब आपको मालूम है ग्लॉटिस होता है इसमें, और घाटी को ढकने के लिए यानी एपिग्लॉटिस क्या करता है, उसको बंद करने का काम करता है। तो ये हमारा कंठ हो गया। अब हम बात करेंगे श्वास नली की। तो श्वास नली जो है ये आपने देखी है, ये श्वास नली है आपकी, और इसके अंदर ये सी आकार के, है ना, कैसे होते हैं, सी आकृति के छल्ले लगे हुए होते हैं, जो कि यहाँ आधे होते हैं, पूरे नहीं होते छल्ले, पूरी पूरे छल्ले के जैसे नहीं होकर के आधे होते हैं, ऐसे इस तरह से सी आकार के ये बने हुए होते हैं, इस तरह से होते हैं ये, है ना, इस तरह से बने हुए होते हैं, सी आकार के छल्ले होते हैं। और ये कंठ से प्रारंभ होती हुई कहाँ तक जाती है, गर्दन से होती हुई डायाफ्राम तक नीचे तक जाती है। यहाँ पर ये दो भागों में बट गई, जिसको क्या बोलते हैं, श्वसनी कहा जाता है, है ना। और फिर ये श्वसनी क्या करती है, आगे जाकर श्वसनिकाओं में बदल जाती है और उन श्वसनिकाओं के सिरों पर वायुकोश होते हैं। ये सी आकार आकृति के जो छल्ले होते हैं, आप जानते हैं ये क्या करते हैं, ये क्यों होते हैं? ये श्वास नली को, जी हाँ, श्वास नली को बंद नहीं होने देते, दबने नहीं देते, ये श्वास नली को पिचकने से रोकते हैं, जिससे कि वायु स्वतंत्रता पूर्वक अंदर बाहर हो सके, है ना, आ जा सके, ठीक है। और इसके अलावा श्वास नली के अंदर भी श्लेष्मा कला की जो परतें होती हैं, जो श्लेष्मा को स्रावित करती हैं, जिससे कि वो उसकी भीतरी सतह कैसी रहती है, नम रहती है। अब बात आती है हमारे फेफड़ों की, है ना। तो आप अभी तक समझ गए कि फेफड़े जो हैं वो किस तरह से होते हैं। श्वास नली दो भागों में बंटती है, दो फेफड़े होते हैं हमारे, है ना, एक दायां और एक बायां फेफड़ा, ठीक है। और इसको श्वसनी कहते हैं, और ये आगे जाकर के और पार्ट्स में बढ़ जाती है, जिन्हें क्या कहते हैं, श्वसनिकाएं कहते हैं। अब फेफड़े की बात करते हैं हम। फेफड़े में क्या होता है, फेफड़े के अंदर ये पूरा का पूरा पार्ट आप देखिए, फेफड़े के आंतरिक रचना को यहाँ पर दर्शाया गया है। आपको पता है फेफड़ा जो है कोमल होता है, स्पंजी होता है, है ना, और उसके अंदर वायु कुपिकाएं भरी हुई होती हैं। तो वो उस वायु कुपिकाओं के साथ और क्या इसके अंदर चीज़ होती है, और इसके साथ होता है सिलोमिक एपिथेलियम का एक आवरण होता है, जिसे क्या कहा जाता है, प्लूरा कहा जाता है, ठीक है। ये जो प्लूरा है, ये प्लूरा होता है ना, ये प्लूरा जो है, अब इस ये इसकी जो बाहर की झिल्ली होती है वो कहलाती है पेराइटल, ठीक है। ये पेराइटल, ये बाहर की झिल्ली प्लूरा की क्या कहलाती है, पेराइटल कहलाती है। और ये अंदर वाली ये प्लूरल झिल्ली कहलाती है, और इसके अंदर क्या होता है, प्लूरल गुहा होती है, ठीक है। ये इस तरह से ये पूरा का पूरा ये बना हुआ होता है। अब इसमें वायु जो है वो अनुपस्थित, अंदर वाले में जो विसरल होता है, इसमें दो पार्ट होते हैं ना, तो अंदर वाला जो पार्ट होता है वो विसरल, बाहर वाला पेराइटल है, अंदर वाला विसरल होता है। और इसके बाद क्या होता है कि जो आपका दायां फेफड़ा है वो तीन पार्ट में बटा हुआ होता है, अग्रपिंड, मध्यपिंड और पश्चपिंड। लेकिन जो बायां फेफड़ा है इस पे केवल दो ही पार्ट होते हैं, है ना, अग्रपिंड और पश्चपिंड। ये बात आप बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा कि जो आपका दायां फेफड़ा है उसके तीन पार्ट होते हैं, अग्रपिंड, मध्यपिंड और पश्चपिंड। और जो आपका बायां फेफड़ा है उसके दो ही पार्ट होते हैं, ठीक है। दायां फेफड़ा जो है तीन पिंडों में और बायां फेफड़ा दो पिंडों का बना हुआ होता है, ठीक है। और इनके नाम आपको दिख रहे हैं यहाँ पर इस चित्र के अंदर। फिर इसी प्रकार बाएं फेफड़े के दो पिंड होते हैं। अब अब फेफड़ों में जो श्वसनी का प्रवेश करने के बाद ये क्या करती है, ये देखिए श्वसनी ये प्रवेश कर गई। अब इसके बाद ये क्या हो रही है, छोटी छोटी और शाखाओं में, जिसको क्या कहा गया है, श्वसनिका कहा गया है, उसमें ये बदल जाती है, ठीक है। और इसके बाद प्रत्येक श्वसनिका से श्वसन, ये देखिए प्रत्येक जो श्वसनिका है ये इससे क्या होता है, आगे जाकर के ये फूली हुई होती है, जो कि क्या बनाती है, वायु कूपिकाएं बनाती है, है ना। थैलीनुमा संरचना होती है जिसे क्या कहते हैं, वायु कूपिकाएं कहते हैं, जहां पर कि वायु का आदान प्रदान होता है। तो आप समझ गए कि किस तरह से हमारा जो है गला, गले से लेकर के ग्रसनी, है ना, गला है, ग्रसनी है, नासा द्वार है, ये सारे के सारे क्या हैं हमारे, जो हमारे शरीर के अंदर किस तरह से हवा जाती है उसके बारे में बताते हैं कि पहले नाक के छिद्रों से होती हुई नाक गुहा में जाती है, गुहा से फिर कहाँ जाती है, हमारी ग्रसनी में जाती है, ग्रसनी से कंठ में जाती है, कंठ से श्वास नली में जाती है, श्वास नली जो है दो भागों में बटी हुई होती है, वो दो भाग जो है फेफड़ों से जुड़े होते हैं। दायां फेफड़ा तीन पार्ट का बना हुआ होता है, बायां फेफड़ा दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। और इसके अंदर वो जो श्वसनी जाती है वो श्वसनी आगे जाकर श्वसनिकाओं में बदल जाती है, बहुत सारी शाखाओं में परिवर्तित होती है जिसमें श्वसनिकाएं कहते हैं। और उन श्वसनिकाओं के जो सिरे हैं वो फूले हुए होते हैं जिनको वायु कूपिकाएं कहते हैं, और इन्हीं वायु कूपिकाओं में गैसों का आदान प्रदान होता है। तो मेरा ख्याल है आप समझ गए होंगे कि किस तरह से हमारे फेफड़े की संरचना होती है। कंठ की गुहा को क्या कहते हैं और दूसरा है एपिग्लॉटिस का कार्य बताइए। कंठ की गुहा को क्या कहते हैं और दूसरा है एपिग्लॉटिस का कार्य बताइए। तो ये दो प्रश्न आप जल्दी से अपने कॉपी पेन उठा करके और इनके आंसर लिखिए। फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.